लच्छों को पकड़ना है इस तरीके से, ठीक है, और इसको रब करना है। ये देखिए, ये इस तरीके से। थोड़ा सा मेसी होगा इसलिए आप बाथरूम में करिएगा, मैं यहीं पे। I am sure आपके साथ भी ऐसा कभी ना कभी तो हुआ ही होगा कि आपको तुरंत कहीं से कोई न्योता आया है कहीं जाने के लिए, या फिर आपके घर पर कोई आ रहा है तुरंत ही। ऐसे में हम सबके दिमाग में एक चीज आती है स्किन केयर को लेके कि भाई अब क्या करें, पार्लर जाने का टाइम नहीं है, घर पर ऐसी क्या चीजें यूज कर लें जो हमारी स्किन के ऊपर एक ग्लो दे सके। कोई आ रहा है तो उसके सामने दिखना तो चाहिए भैया स्किन चमकदार ही है। मेरे साथ अक्सर ये सिचुएशन होती है, उसके लिए हमेशा मैंने एक ऐसी चीज हमेशा अपने दिमाग में रखी होती है जो मेरी स्किन को इंस्टेंट ग्लो देती है, डार्क स्पॉट्स को हटाती है, व्हाइट एंड ब्लैक हेड को हटाती है। अगर चेहरे के ऊपर अनइवन टोन हो चुका है, गर्दन अलग लग रही है, फेस का कलर अलग लग रहा है, उसको भी ये फिक्स करता है। इसके साथ ही नेचुरल ब्लीच करता है। एक ही चीज में आपको ब्लीचिंग भी मिल जाएगी, फेस पैक भी मिल जाएगा और स्क्रबिंग भी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ये आपके चेहरे के एजिंग के ऊपर भी काम करती है। 30+ है, 40+ है, अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा लूज होती जा रही है तो प्लीज इस पैक को बना के आप लगाना शुरू कर दो। हफ्ते में 1 से 2 बार भी कर लेंगे अपनी दूसरी रेमेडीज के साथ साथ में, तो भी बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। स्किन एकदम चमकदार हो जाएगी, ग्लो इतना ज्यादा भर भर के आएगा, डेड स्किन हट जाएगी। चेहरे के ऊपर अगर डेड स्किन बहुत ज्यादा इकट्ठी हो जाती है तो डलनेस बहुत ज्यादा दिखाई देती है। नाक के आसपास यहाँ पर अगर आपके भी बहुत ज्यादा व्हाइट हेड ब्लैक हेड बनते जा रहे हैं, ये वाली स्किन बहुत ज्यादा रफ हो गई है, काली पड़ गई है, जो कि अक्सर कमेंट आता है कि दी हमारे लिप्स के पास में बहुत ज्यादा कालापन हो गया, ये रेमेडी उसके ऊपर भी बहुत बढ़िया से काम करेगी। तो चलो तैयार कर लेते हैं आज की इस रेमेडी को। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा इंट्रो देना चाहूंगी। हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, सारा नु मेरी तरफों दी बहुत बहुत प्यार। क्या हाल चाल है? आशा करती हूँ आप लोग अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे हैं। चैनल के ऊपर बने रहने के लिए प्लीज वो रेड वाला बटन सब्सक्राइब कर लो, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल भी पैसा नहीं खर्च होता है। बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि फ्यूचर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मेरे बेल आइकॉन आपके लिए ही होता है। मैं वीडियोस अपलोड करूंगी और आपके पास अगर नोटिफिकेशन नहीं जाएगा तो आपको पता कैसे चलेगा कि इतनी बढ़िया रेमेडी रेखा सिंह ने अपलोड कर दी है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मेरे बूस्टअप के लिए, मेरे इंस्पिरेशन के लिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज एक लाइक they दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा क्या वीडियो में अच्छा लगा और क्या नहीं लगा। चलिए जी, सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हमने लेने हैं आलू के लच्छे। ये देख रहे हैं आप इस तरीके से, ठीक है। आपने करना क्या है, एक आलू लेना है मीडियम साइज का, उसको पहले धोना है अच्छे से, मिट्टी सारी निकल जानी चाहिए। उसके बाद आप उसको पील करेंगे, उसकी सारी स्किन निकाल देंगे और उसके बाद आप उसको कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करके इस तरीके के आपको ये लच्छे मिल जाएंगे, ठीक है। आलू में पाया जाता है ढेर सारी bleaching properties, anti ageing properties, potassium जो आपके कलर को फेयर करता है, आपके डार्क स्पॉट्स, एजिंग स्पॉट्स को हटाता है, साइन ऑफ एजिंग को रिलीज करता है। बहुत दिन तक अगर आपको चाहिए कि आपकी स्किन यंग रहे, Tight रहे, तो इसमें स्टार्चिंग प्रॉपर्टीज भी हैं। तो आलू का यूज आपके बहुत सारे काम में आ सकता है, तो एक बार बना के देख लेना इस रेमेडी को, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। तो मैं तैयार करके ले आई हूँ ये लच्छे। इसी तरीके से आपने लच्छे तैयार कर लेना है, ठीक है। लच्छे ले लेते हैं, मैं हाथ से ही ले लेती हूँ सारे के सारे लच्छे ये, और इसका जितना भी जूस है सारा का सारा आपने इसमें एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है जी। अब देखना ये जब जैसे आप जूस निकालेंगे ना, तो तुरंत ही तुरंत आपने इस रेमेडी को बना लेना है यूज करने के लिए, ठीक है। इसको रखिएगा मत क्योंकि बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाता है, काला पड़ जाता है और तब इस रेमेडी का ना फायदा नहीं होगा, मजा नहीं आएगा, क्योंकि इसके जितने भी गुण हैं वो सारे के सारे निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये ले लिया। जब आप इसको देखेंगे थोड़ी देर में ही यहाँ पर आपको नीचे ना पाउडर पाउडर सा दिखेगा यहाँ पर, ठीक है। वो क्या है? वो है ब्लीचिंग एजेंट जो हमारी स्किन को ब्लीच करने वाला है, ठीक है। तो ये हमने ले लिया। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे जी हनी, ठीक है। हनी डालना है क्यों? क्योंकि स्किन के मॉइस्चर को हमें लॉक करना है। देखिए अक्सर कई बार ना ड्राई स्किन की वजह से भी चेहरे के ऊपर रिंकल्स बनते हैं, झुर्रियां बनती हैं, तो आपको हनी का यूज करना है। अब इनकेस अगर आपको हनी नहीं सूट करता है, क्योंकि पिछले दिनों मैं देख रही हूँ मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, पता नहीं मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों आ रहा है, या तो हनी उन्होंने गलत यूज कर लिया जिसकी वजह से उनको स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा इरेक्शन हो गया है, और अगर नहीं तो एलर्जी अगर आ गई है तो हनी को आप स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह पे आपको डालना है कोई भी एक फेशियल ऑयल, ठीक है। कोई भी एक फेशियल ऑयल डालिएगा। वैसे अगर हनी सूट करता है तो हनी ही डालिएगा, बेस्ट ऑप्शन है। अब हम डालेंगे इसमें चुटकी भर कस्तूरी हल्दी, ठीक है जी। कस्तूरी हल्दी लीजिएगा, किचन की हल्दी मत लीजिएगा, क्योंकि किचन की हल्दी डालने से ये जो रेमेडी है ये आपके चेहरे के ऊपर पीला पीलापन दे देगी, जो कि बहुत बुरा लगता है। वैसे तो इनिशियली आपके चेहरे के ऊपर थोड़ा सा पीलापन दिखेगा, लेकिन वॉश करने के बाद में वो पीलापन चले जाएगा। बट क्योंकि वाइल्ड टर्मरिक में गुण होते हैं आपकी स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करने के, अगर आपका स्किन का टेक्सचर बहुत ज्यादा खराब हो गया है, अगर बहुत ज्यादा आपको डलनेस दिखाई देती है, स्किन के ऊपर बिल्कुल भी ग्लो नहीं दिखता है, तो आपको ना वाइल्ड टर्मरिक का यूज अपनी रेमेडीज में करना चाहिए। तो देखिए जी मैंने डाल लिया करीब करीब चुटकी भर से थोड़ा सा ज्यादा, ये देखिए इतना, क्योंकि ये हाथों पैरों के लिए भी मैं बना रही हूँ और बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाली है ये रेमेडी। एक बार ट्राई करके जरूर देखिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ जी ग्लिसरीन। अब ग्लिसरीन का क्या यहाँ पे यूज है? ग्लिसरीन में नेचुरल ह्यूमेक्टेंट पाया जाता है जो हमारे स्किन को नेचुरल सनस्क्रीन देता है, आपकी स्किन को प्रोटेक्शन देता है, यूवी रेज से आपकी स्किन को बचाता है। बहुत लोग होते हैं जो अपने चेहरे के ऊपर सनस्क्रीन नहीं लगाते हैं या भूल जाते हैं, उनको भी सनस्क्रीन की जगह पे ये ग्लिसरीन अपने चेहरे पर जरूर लगानी चाहिए। चाहे आप हफ्ते में 2 से 3 बार इसको लगाओ, लेकिन प्लीज जरूर लगाइए। ये हमने डाल ली इसमें करीब करीब आधा चम्मच के आसपास ग्लिसरीन। मैंने लिया है 2 चम्मच जूस, आलू का जूस, उसमें मैंने मिलाई है चुटकी भर हल्दी, क्योंकि मुझसे पूछा जाता है कि प्लीज आप क्वांटिटी भी बनाइए। इसके साथ में मैंने डाला है इसमें करीब करीब 1 चम्मच के आसपास हनी और आधा चम्मच ग्लिसरीन। ये सारी चीजें आपने डालनी ही डालनी है। हनी सिर्फ है कि आप स्किप कर सकते हैं और उसकी जगह पे आप कोई ऑयल ले सकते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गया पानी, ठीक है। अब पानी आप कैसे लगाओगे, बहुत अनईजी होगा, तो उसके लिए हमने सोल्यूशन करना है तैयार बेसन के साथ में, ठीक है। बेसन आप लेंगे करीब करीब 2 चम्मच के आसपास, ओके।
तो आप यहाँ तो बेसन यूज कर सकते हैं, आप नहीं तो घर में रखा हुआ आपका आटा भी यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरीके का। और इस रेमेडी को आपने जैसे ही आप आलू का जूस निकालेंगे आपने तुरंत तुरंत बनाना है। प्लीज आप इस आलू के जूस को रखिएगा मत, ऑक्सीडाइज हो जाएगा और फिर जो रेमेडी का असर आना है वो नहीं आएगा आपके चेहरे के ऊपर, ठीक है। अच्छे से मिक्स करेंगे, बढ़िया से मिक्स करेंगे। ये रेमेडी ऑल इन वन का काम करेगी आपके चेहरे के ऊपर। ये ब्लीचिंग का भी काम करी है, आपके चेहरे के ऊपर ये फेशियल का भी काम करी है और साथ ही साथ ये आपके चेहरे के ऊपर स्क्रबिंग का भी काम करेगी। अब स्क्रब कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम इस पैक को तैयार करके रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। सबसे पहले बालों को बांध लेते हैं क्योंकि रेमेडी अच्छे से लगनी चाहिए, ठीक है जी। बालों को अच्छे से टाई कर लीजिएगा। उसके बाद में आपने अपने फेस को क्लीन करना है। क्लीन करने के लिए आप चाहें तो जो मैंने DIY powder आपके साथ में शेयर किया है उनके साथ में कर सकते हैं। आपकी अगर स्किन बहुत ज़्यादा गंदी है, आप बाहर से आए हैं तो फेस वॉश कर लीजिएगा एक बार। उसके बाद में आपने किसी भी क्लिनजर के साथ में अपने फेस को क्लीन करना। मैं गार्नियर का माइसेलर के साथ में कर रही हूँ, आप किसी भी चीज़ के साथ में कर सकते हैं, कच्चे दूध के साथ में कर सकते हैं। तो ये जी वाकई में गंदा था, थोड़ा सा साफ हो गया एकदम। <laughs> क्लीन कर लेना चाहिए किसी भी रेमेडी को यूज करने से पहले। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो लच्छे सॉरी आपने देखे थे, यही वाले लच्छे आपने लेने हैं। लच्छों को पकड़ना है इस तरीके से, ठीक है, और इसको रब करना है। ये देखिए, ये इस तरीके से। थोड़ा सा मेसी होगा इसलिए आप बाथरूम में करिएगा, मैं यहीं पे कर रही हूँ। थोड़ा सा मेसी होगा प्लीज, लेकिन हाँ बात अच्छे से अपने चेहरे के ऊपर ये जो लच्छे हैं इनको रब करना है। ये देखिए नाक के पास में जरूर करिएगा, बहुत ज्यादा कालापन यहाँ पर बनता है, ठीक है जी। होठों के आसपास बहुत ज्यादा बनता है कालापन, तो प्लीज ये लच्छे यूज करिए। हो गया हमारा चेहरा क्लीन और बढ़िया से सन टैनिंग के ऊपर भी काम हो गया है। अब हमारा जो पैक है वो बना के तैयार है, इसको अब हम लगा लेते हैं। तो लीजिए जी, अब हम लगा लेते हैं। मैं कॉटन के साथ में लगा रही हूँ, आप चाहें तो ब्रश के साथ में भी लगा सकते हैं। और अगर स्पेशल कहीं एकदम से जाना पड़ गया है, एकदम से कहीं न्योता आ गया है, आपके घर पे कोई आ रहा है, ये एक बार करके देख लेना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। इसको आप अपने हाथों पैरों पे भी लगा सकते हो, मैं बाद में लगाऊंगी। गर्दन पे भी लगाना है अच्छे से, और कुछ करने की जरूरत नहीं है अब आपको, बस इसको आपने ड्राई कर लेना है, ठीक। देखो जी कितना बढ़िया रिजल्ट आया है, एकदम स्किन चमक गई है, देखिए चमक गया एकदम स्किन। देखिए देखिए कितना बढ़िया रिजल्ट आया है, मजा ही आ गया रेमेडी का भाई। मैंने इस रेमेडी को अभी मुझे लग रहा है 4 या 5 दिन बाद किया और रिजल्ट देखो कितना बढ़िया से आ गया।
I hope आपको आज की रेमेडी भी बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। मुझे पता है क्योंकि बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ में बनी है और जितनी ज्यादा सिंपल चीजें होती है ना उतना ज्यादा उसका असर ज्यादा आता है। तो प्लीज एक बार ट्राई करके जरूर देखिएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट आपको अपनी स्किन के ऊपर दिखाई देगा। वीडियो में क्या अच्छा लगा है, कहाँ से मेरा वीडियो देख रहे हैं, कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, जहां पर फिर से शेयर करूंगी आपके लिए आपकी पसंद की कोई रेमेडी जो आपको आज की टाइम पे चाहिए। ठीक है जी, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Bye bye, take care, see you.